नमस्कार, आप देख रहे हैं prime TV और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। Uttar Pradesh आगामी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट को लेकर उत्साह का माहौल है, पर विपक्ष लगातार जाति संबंधित मुद्दों को लेकर सरकार को घेरने का प्रयास करता नजर आ रहा है। कहा जा रहा है कि ये सारे मुद्दे केवल और केवल 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर विपक्ष की एक तैयारी है। इस मुद्दे पर हमारे संवाददाता गौरव श्रीवास्तव ने Uttar Pradesh सरकार के राज्य मंत्री लालजी प्रसाद निर्मल से खास बातचीत की है।
देश के माहौल की बात करें, इस समय तमाम तरह के माहौल चर्चा में है और सबसे महत्वपूर्ण बात, जिस तरह से स्वामी प्रसाद मौर्य का बयान आया था तो कहीं ना कहीं चर्चाएं गर्म हो चुकी हैं। इसके अलावा लगातार विपक्ष सरकार को घेरने का काम कर रहा है। कभी वो केंद्र की नीतियों पर बात करता है तो कभी Uttar Pradesh सरकार की आगामी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट को लेकर प्रश्न उठाता रहता है। इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ Uttar Pradesh सरकार के राज्य मंत्री लालजी प्रसाद निर्मल मौजूद है। जानते हैं कि क्या कारण है कि विपक्ष इस तरह के जो आरोप प्रत्यारोप का दौर को शुरू कर चुका है।
देखिए, विपक्ष के पास एकदम कोई मुद्दा नहीं है, मुद्दा विहीन विपक्ष है। और जब वह देख रहा है कि आगामी 2024 में पार्लियामेंट के चुनाव होने जा रहे हैं, तो चूंकि ये मुद्दा मुद्दा विहीन विपक्ष है, इसलिए खोज खोज के अप्रासंगिक तर्क पेश किए जा रहे हैं। खासकर से अगर हम स्वामी प्रसाद मौर्य जी की बात करें तो स्वामी प्रसाद मौर्य जी एक अनपेक्षित संदर्भ ला करके और उसको चर्चा का विषय बनाया हुआ है। और इसके पीछे जो उनकी रणनीति है कि एक जातीय गोलबंदी की जाए, चूँकि भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश सरकार और जो केंद्र सरकार है, उन्होंने डेवलपमेंट के दायरे में, लॉ एंड ऑर्डर के दायरे में, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, इन सब के दायरे में इतने विशद कार्य किए हैं कि और विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं रह गया है। तो इस प्रकार के मुद्दे उठा करके रामचरितमानस का संदर्भ, अगड़े पिछड़े का संदर्भ, जाति भेद का संदर्भ, यह राजनीति का विषय नहीं है, यह गैर राजनीतिक विषय है। और स्वामी प्रसाद मौर्य जी तो बहुत पहले से राजनीति में हैं, इनको पहले यह बात कभी नहीं याद आई। अब जब समाजवादी पार्टी में गए हुए हैं तब उन्हें यह याद आ रहा है। और उनकी ये जो सोच है, समाजवादी पार्टी की सोच, कि इसके बहाने हम जातियों की गोलबंदी कर लेंगे, वो सफल नहीं होने जा रही है, क्योंकि प्रदेश की जनता और देश की जनता वो देख रही है कि काम कौन कर रहा है देश के लिए।
इन्वेस्टर समिट होने वाली है, बड़ी इन्वेस्टर समिट है और इतिहास बनाने जा रही है, क्योंकि 10 लाख करोड़ के लक्ष्य को पहले 17 लाख पाया गया और फिलहाल ये लक्ष्य 22 करोड़ का हो चुका है। सरकार कह रही है चौदह हज़ार से ज़्यादा एमयू साइन हो चुके हैं और सरकार इस इन्वेस्टर समिट में एक ऐसा इतिहास बनाने जा रही है जो कहीं ना कहीं हमारे देश के लिए बेहतर परिणाम लेकर आएगा। विपक्ष लगातार आरोप लगा रहा है कि केवल लुभावने वादे हैं, धरातल पर कुछ नहीं है।
देखिए, जो इन्वेस्टर्स समिट होने जा रहा है वह न केवल Uttar Pradesh के लिए बल्कि पूरे देश के लिए एक परिवर्तनगामी बिंदु होगा और इन्वेस्टर समिट के माध्यम से न केवल राज्य की बल्कि देश की इकोनॉमी की इकोनॉमी उछाल मारेगी और इससे जो रोजगार सृजित होंगे उससे Uttar Pradesh देश में पहला राज्य होगा। विकास के मामले में आर्थिक पैमाने पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की जो अहर्निश मेहनत है और जिस प्रकार से उन्होंने विदेशों में टीम भेज करके और अपने देश में जो विभिन्न महानगरों में टीम भेज करके जो इन्वेस्टर समिट के लिए जो प्रयास किया है उसका अब फलीभूत होने का समय आ गया है और आने वाले दिनों में Uttar Pradesh भारत के नक्शे पर चमकता हुआ दिखाई पड़ेगा।
कहा जा रहा है कि जो विपक्ष है पूरा लामबंद हो चुका है और 24 की तैयारी को लेकर लगातार सरकार को घेरने के यहाँ प्रयास किया जा रहा है। चाहे आरएलडी की बात करें, चाहे सपा की बात करें, चाहे आम आदमी पार्टी की बात करें और चाहे राहुल गांधी की कांग्रेस की यात्रा की बात करें। कहा जा रहा है कि जो विपक्ष लामबंद हो निश्चित रूप से बीजेपी के लिए कहीं ना कहीं मुश्किल खड़ी करता नजर आएगा।
देखिए, स्वाभाविक रूप से प्रतिपक्ष की ज़मीन खिसक चुकी है और कभी-कभी तो हम लोगों को लगता था कि लगता है कि प्रतिपक्ष भी मजबूत होना चाहिए, प्रतिपक्ष इतना कमज़ोर हो गया है। खासकर से देखिए, भारत सरकार की जो केंद्र सरकार की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो डेवलपमेंट हुए हैं देश में और जो नीतियाँ चली, खासकर से मैं उल्लेख करना चाहूँगा, अगर ग्राउंड की बात करें तो प्रधानमंत्री आवास योजना, सौभाग्य योजना, उज्ज्वला योजना, इन सब योजनाओं ने इस देश का नक्शा बदल दिया है। स्वच्छ भारत मिशन, आयुष्मान योजनाओं ने, क्योंकि पहली बार केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार की नीतियों का फायदा सीधे गरीब आदमी तक पहुंचा है और परिवर्तनगामी। आज आप जाकर के ग्रामीण अंचल में देखिए, आपको गांव में घुसते ही लगेगा कि सारे लोगों के मकान पक्के हो गए हैं। आप किसी भी गरीब व्यक्ति से पूछिएगा तो उसे जवाब मिलता है कि हाँ, मुझे मुफ्त में राशन मिल रहा है, हमको चिकित्सा की सुविधाएं मिल रही हैं। आप हर घर में देखिएगा तो शौचालय बना हुआ नजर आएगा। तो इस प्रकार के जो डेवलपमेंट कार्य हो रहे हैं वह आम व्यक्ति को प्रभावित कर रहा है और इसीलिए ये जो धरातल पर आ गई हैं प्रतिपक्ष की पार्टियाँ, चूँकि जन जन तक भारतीय जनता पार्टी पहुँची है और एक एक व्यक्ति को प्रभावित किया है, इस डेवलपमेंट ने एक एक व्यक्ति को प्रभावित किया है, इसलिए विपक्ष हताश है और अनर्गल प्रलाप कर रहा है।
क्या लगता है आने वाले समय में दस राज्यों में चुनाव है, Uttar Pradesh में निकाय चुनाव है और कहीं ना कहीं चौबीस की तैयारी महत्वपूर्ण है, तो कैसे देखते हैं बीजेपी की तैयारी को लेकर, संगठन की बैठकों को लेकर?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी देश का प्रथम राजनीतिक दल है जिसने बूथ लेवल से बूथ लेवल तक अपना संगठन बनाया हुआ है। बूथ समितियाँ हैं, पन्ना समितियाँ हैं और ग्रामीण स्तर पर हमारे सभी प्रकोष्ठों की इकाइयाँ बनी हुई हैं। मतलब एक एक गाँव में हमारे पास सौ सौ लोगों की टीम है। आप सोच सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने कितना परिश्रम किया है। तो स्वाभाविक रूप से हमारा जो सांगठनिक ढांचा है वह अप्रतिम है और जो हमारा डेवलपमेंट है, Uttar Pradesh में इतना डेवलपमेंट कभी नहीं हुआ, पूरे देश में इतना डेवलपमेंट नहीं हुआ। लॉ एंड आर्डर के पैमाने पर देखें, पिछले वर्षों में, पिछले पाँच वर्षों में जो कार्यकाल रहा, वर्तमान को भी ले लीजिए, कोई दंगा नहीं हुआ। मुख्तार अंसारी जैसे माफिया, अतीक अहमद जैसे माफिया न केवल जेल में बंद हैं, बल्कि अब उनका इतिहास भूगोल समाप्त होने जा रहा है। जो माफियाओं का इतिहास था Uttar Pradesh में पूरी तरह निर्मूल हो चुका है। तो आ, मैं अभी पिछले दिनों मुंबई गया था, वहाँ पे जब योगी जी ने लोगों से संवाद किया, वहाँ के फिल्म उद्योग के लोगों से और भी लोगों से, बड़ा बहुत बड़ा क्रेज है योगी आदित्यनाथ जी का। योगी आदित्यनाथ जी न केवल देश में, न केवल प्रदेश में, पूरी दुनिया में अपनी मेहनत और ईमानदारी के बल पर, लॉ एंड आर्डर के बल पर एक अप्रतिम व्यक्ति साबित हुए हैं और इसलिए भारतीय जनता पार्टी कहीं नज़र नहीं, कहीं नज़र भारतीय जनता पार्टी प्रासंगिक होगी और प्रतिपक्ष कहीं नज़र नहीं आएगा।
आखिरी सवाल रहेगा, एमएलसी चुनाव हुए हाल में पाँच सीटों पर चुनाव था और चार सीटों पर बीजेपी को जीत हासिल हुई, सपा को यहाँ पर कोई स्थान नहीं मिला। इस चुनाव को लेकर सपा का कहना है कि जिसकी सत्ता होती है वही इस चुनाव को जीतता है।
देखिए, भारतीय जनता समाजवादी पार्टी का तो इतिहास रहा है। समाजवादी पार्टी पिछले सभी अखिलेश यादव के नेतृत्व में जितने भी चुनाव हुए, अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी की उसमें शिकस्त हुई।
और ये जो एमएलसी के अभी चुनाव हुए उसमें भारी बहुमत से हम जीते जीते और जो नगर निकायों के चुनाव होने जा रहे हैं उसमें भी भारतीय जनता पार्टी प्रासंगिक होगी। और पार्लियामेंट के चुनाव में पार्लियामेंट के चुनाव में हमें विश्वास है कि भारतीय जनता पार्टी सभी सीटों पर विजयी होगी और दूर दूर तक ये जो जातीय द्वंद्व करने की जो कोशिश कर रहे हैं, जो जातीय खेमे में बांटने की कोशिश कर रहे हैं, ये सब असफल होंगे और भारतीय जनता पार्टी की फिर केंद्र में सरकार बनेगी।
तो ये थे हमारे साथ Uttar Pradesh सरकार के राज्य मंत्री Lal Ji Prasad Nirmal. उनका कहना है कि सरकार की जो नीतियां हैं उन्हीं नीतियों के हिसाब से वो जनता के बीच जाएगी और 24 में दोबारा सरकार बनाते नजर आएगी। उन्होंने कहा कि विपक्ष जाति द्वंद्व को फैलाकर असफल हो चुका है, इसलिए अब अनर्गल बातों को अंजाम दे रहा है। कहीं ना कहीं विपक्ष अब समाप्त हो चुका है और इस तरह से हम देख रहे हैं जिस तरह बीजेपी की नीतियां हैं आने वाले समय में और भारत देश की राजनीति में एक नया इतिहास बनाती नजर आएगी। क्या पर्सन विजय के साथ गौरव श्रीवास्तव, prime TV, lucknow.
रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।